हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है relative acceleration. Relative acceleration of two bodies in free fall. Okay, अब फ्री फॉल अभी तक हम लोगों ने समझा है। फ्री फॉल क्या होता है? ऑब्जेक्ट का motion under acceleration due to gravity, यानी जब बॉडी में जो एक्सेलरेशन होता है वो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है। ओके, तो जनरली क्या होता है फ्री फॉल या फिर, अ, जो मोशन अंडर ग्रेविटी के कंसेप्ट है उसमें एक तो ऑब्जेक्ट ऊपर थ्रो हो सकता है you velocity से, ओके, या फिर एक टावर पर से अपन ऑब्जेक्ट को ड्रॉप कर सकते है ना, या फिर again same situation, same tower पर से अपन ऑब्जेक्ट को थ्रो कर सकते। ओके, तो ये तीन केसेस है। तीन केसेस में एक ऑब्जेक्ट को अपन ने अपवर्ड थ्रो किया, यहां पे ऑब्जेक्ट को ड्रॉप किया टावर से, ड्रॉप, ड्रॉप हमेशा टावर से ही करेंगे, जमीन पर रह के ड्रॉप नहीं करता है कोई भी, है ना। और यहां पे ऑब्जेक्ट को डाउनवर्ड थ्रो किया, शिट, डाउनवर्ड थ्रो किया। ये तीनों केसेस में सिमिलैरिटी क्या है? इन तीनों केसेस में एक्सेलरेशन जो है वो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है। एक्सेलरेशन का value acceleration due to gravity है, जिसकी डायरेक्शन डाउनवर्ड्स है, जिसकी डायरेक्शन डाउनवर्ड्स है। तीनों केसेस का सिमिलैरिटी समझ में आया सबको? ओके, तो अपन क्या करेंगे, दो ऑब्जेक्ट्स मोशन में कंसिडर करेंगे एग्जांपल के लिए, ठीक है। सपोज ये इस तरीके का सिचुएशन कंसिडर करेंगे अपन कि भाई एक टावर है, है ना, ये इस तरीके का एक टावर बना लिया, उसके ऊपर सिचुएशन कैसा कंसिडर किया, एक ऑब्जेक्ट है वन जिसको you speed से ऊपर फेंका और एक ऑब्जेक्ट है टू जिसको you speed से नीचे फेंका, you one you to, ठीक है, समझे। अब इसके अंदर for first object initial velocity let us say downward direction positive लेंगे, अपवर्ड डायरेक्शन निगेटिव लेंगे, downward direction positive, upward direction negative. तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट के लिए इनिशियल वेलोसिटी अपन लिखेंगे माइनस you one, समझे क्या? और सेकेंड ऑब्जेक्ट के लिए इनिशियल वेलोसिटी लिखेंगे प्लस you to, क्योंकि वो नीचे है, समझे। तो अगर देयरफॉर मैंने बोला you one two निकालो तो तुम क्या लिखोगे, U one minus U two, that is minus U one minus U two. U one के जगह, इसके जगह वैल्यू ले लो, है ना, वैल्यू रख लो यहाँ पे। You one के जगह अपन ने कौन सी वैल्यू रखा, माइनस you one, और you to को जगह रखा प्लस you to. समझ रहे हो ना मैं, नहीं तो तुम U one, U one minus U one ऐसा क्यों लिया है, समझ तुमको कंफ्यूज हो जाएगा, है ना। पहले वाले एक्स-, पहले वाले ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन कितना रहेगा? पहले वाले ऑब्जेक्ट पे एक्सेलरेशन जी नीचे की तरफ लग रहा है तो प्लस जी रहेगा, प्लस जी रहेगा पहले वाले ऑब-, आ, ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन। दूसरे ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन, उस पे भी एक्सेलरेशन जी नीचे की तरफ ही लग रहा है तो उसका एक्सेलरेशन भी प्लस जी रहेगा। तो therefore A one two that is equal to A one minus A two which is g minus g. तो therefore A one two is equal to zero. This is the most important relation. ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रिलेशन है कि जब दो ऑब्जेक्ट का फ्री फॉल का मोशन होता है या फिर मोशन अंडर ग्रेविटी होता है तो उनके बीच में रिलेटिव एक्सेलरेशन जीरो होता है। ओके, इसको हम लोग लिख लेंगे स्टेटमेंट में, इंग्लिश में पहले लिखा देता हूं, है ना, तो वो लिख लेना है सबने। When two objects, लिखते चलो सब लोग, पहले डायग्राम ड्रॉ कर लिया, फिर ये भी बना लिया, फिर यहाँ से ही अपन ने स्टेटमेंट लिख लिया जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। When two objects are, are in motion under gravity then relative acceleration between them is zero. Okay, अब मोशन अंडर ग्रेविटी में वो तीनों केसेस आ गए, तीनों केसेस क्लियर। थ्योरी समझ में आई इसकी सभी को? तो चलो फिर हम लोग प्रॉब्लम इस पे क्लियर करते हैं। ओके, पहला प्रॉब्लम, ओके, पहला प्रॉब्लम क्या है इस पे देखो, a ball is projected upwards with speed u1 and simultaneously another ball is projected downwards with speed u2। वो जो मैंने अभी केस, केस बनाया था, from the top of the building of the height h। ठीक है, ये बिल्डिंग है जिसका हाइट कितना बोला हुआ है, h बोला हुआ है, कुछ ज्यादा ही बड़ी बिल्डिंग हो गई है, <laughs> ये बनाने में तकलीफ होती है ना। ठीक है, एक तो ये ऐसा है, इसमें कॉपी नहीं होता है। हाँ, ये बना दिया h height. एक ऑब्जेक्ट को तुमने u1 speed से ऊपर थ्रो किया, दूसरे ऑब्जेक्ट को तुमने u2 speed से नीचे थ्रो किया। ठीक है, नाउ u1 को हम लोग लेंगे नीचे के डायरेक्शन हमेशा पॉजिटिव, ऊपर के डायरेक्शन हमेशा निगेटिव, या फिर हाँ ठीक है चलता है, कोई भी चलेगा। ओके, नीचे के डायरेक्शन हमेशा पॉजिटिव, ऊपर के डायरेक्शन हमेशा निगेटिव, तो U one is equal to minus U one, U two is equal to plus U two, S one is equal to zero, पहले वाले ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट, और S two is equal to ऊपर गिन रहे इसलिए प्लस एच। ठीक है, अब ए वन टू जीरो है, ये कैसे जीरो आया ये पि-, कल ही एक्स-, पिछले इसमें एक्सप्लेन किया, पिछले थोड़ी देर पहले ही एक्सप्लेन किया, ठीक है। तो यहां से हम लोग क्या लिख सकते हैं, U one two is equal to U one minus U two, therefore U one two is equal to minus U one, U one के जगह लिखेंगे minus U one, minus U two के जगह लिखेंगे प्लस यू टू, तो आ जाएगा U one minus U two, इसको माइनस कॉमन निकाल लिया, U one plus U two, ये हमारा पहला चीज हो गया। Now S one two is equal to S one two is S one minus S two, therefore S one two is S one कितना है जीरो माइनस एस टू कितना है प्लस एच, यानी माइनस एच हो गया, therefore S one two is equal to minus H. लिख लिया यहां तक, लिख लो। ओके, अब इक्वेशन क्या लगेगा, S one two is equal to U one two T plus half A one two T T square minus H is equal to U one two कितना है minus U one plus U two into T plus half A one two zero है टी स्क्वायर, ये तो टर्म हट गया, माइनस माइनस कैंसिल हो गया, therefore H is equal to U one plus U two into T, therefore T is equal to H upon U one plus U two. इतना टाइम लगेगा, ओके, जब वो एक दूसरे को क्रॉस करेंगे। क्लियर, समझ में आया? इतने टाइम बाद वो दोनों ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे को क्रॉस कर लेंगे। RELATIVE VELOCITY से सॉल्व किया तो बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है, है ना आसान प्रॉब्लम? ओके ठीक है, तो चलो अगले प्रॉब्लम की तरफ बढ़ते हैं। A ball is projected upwards with speed 50 meter per second. Simultaneously another ball is dropped. हाँ, थ्रो नहीं किया है, ड्रॉप किया है, from 100 meter high building. Okay, अब ऊपर के डायरेक्शन पॉजिटिव, नीचे के डायरेक्शन नेगेटिव, ऐसा पकड़ लेते हैं अपन, है ना। अब दोनों मोशन अंडर ग्रेविटी है तो ए वन टू तो जीरो हो गया पहला, अपन ने रिजल्ट डिराइव किया हुआ है। ए वन टू तो पहले ही जीरो लिख देंगे क्योंकि दोनों मोशन अंडर ग्रेविटी है, ठीक है। अब पहले वाले की स्पीड 50 मीटर पर सेकेंड ऊपर है तो U one is equal to plus 50 metre पर सेकेंड। ये तुम पहले डिसाइड कर लो तुम्हारे हिसाब से, तुमको ऊपर पॉजिटिव लेना है कि नीचे पॉजिटिव लेना है। दूसरे वाले का स्पीड जीरो आएगा क्योंकि उसको ड्रॉप किया हुआ है, तो ड्रॉप किया है नीचे तो माइनस जीरो नाम की चीज नहीं रहती। तुम बोलोगे सर नीचे तो माइनस लगाओ यहाँ पे, ड्रॉप किया तो वैसे ही जीरो रहेगा, लेकिन नीचे इसलिए माइनस लगाने का जरूरत नहीं है, ठीक है। अब S one two, S one का value H, sorry S one का वैल्यू जीरो है क्योंकि वो ऑब्जेक्ट नीचे है। एस टू का वैल्यू माइनस एच है क्योंकि जब तुम एस टू गिनने जा रहे हो, है ना, इस ऑब्जेक्ट का हाइट गिनने जा रहे हो, तो तुम क्या कर रहे हो, तुम ये नीचे जा रहे हो, है ना, नीचे जा रहे हो ना तुम, तो नीचे जब भी जाओगे तो क्या लेना है, निगेटिव, तो माइनस कितना बोला है, हंड्रेड मीटर। तो therefore U one two is equal to U one minus U two which is fifty metre per second. S one two is S one minus S two which is zero minus minus h which is plus h, मतलब हंड्रेड मीटर्स, ठीक है। After how much time will they cross, equation लगाएँगे S one two is equal to U one two T plus half A one two T square. S one two कितना है, एस वन टू हंड्रेड है, you one two कितना है, फिफ्टी है, देखो यहाँ पे fifty into T plus half zero into T square. तो hundred is equal to fifty T है, कैंसल, तो T is equal to ten by five आया, तो टी का वैल्यू आया टू सेकेंड्स। आसान प्रॉब्लम है ना, तो टाइम का वैल्यू है two seconds. So coming on to next problem, अगले प्रॉब्लम में क्या बोला है, two particles are projected simultaneously, simultaneously यानी एक ही साथ में, अपवर्ड्स यानी दोनों ऊपर प्रोजेक्ट किए, from the top and bottom of the cliff. Okay, cliff यानी पहाड़ी, ओके पहाड़ी कैसे बनाएँगे हम लोग, ऐसा पहाड़ी, एक यहाँ से प्रोजेक्ट किया ऊपर और एक यहाँ से प्रोजेक्ट किया ऊपर, है ना। From the top and bottom of the cliff of height twenty metre, इसकी हाइट जो दी हुई है ये ट्वेंटी मीटर दी हुई है। If the speed of one is double that of the other, okay, यानी इसकी अगर टू we है तो इसकी वी रहेंगी। And they meet after two seconds, this their separation of projection are, okay, वो मिल रहे, दो सेकेंड बाद में मिल रहे, ओके, तो t is equal to two seconds है। अब दोनों लेटर से ऊपर जा रहे हैं तो ऊपर का डायरेक्शन पॉजिटिव, नीचे का डायरेक्शन निगेटिव, तो u one is equal to v लिखेंगे, तो u two is equal to two v लिखेंगे, प्लस ही लिखेंगे क्योंकि दोनों ऊपर फेंके जा रहे हैं। ए वन टू जो है ये जीरो आएगा क्योंकि मोशन अंडर ग्रेविटी है, तो u सॉरी you to one, अपन ये you one, हाँ हाँ ठीक है, इसको you to बोल देंगे, इसको you one बोल देंगे, ठीक है, you to you one. तो U one two that is equal to two V minus V, let us say V, तो ये हो गया we. Also initial separation कितना बोला है, इनिशियल सेपरेशन कितना है दोनों में, 20 मीटर। जब वो मीट करेंगे, जब वो मीट करेंगे यानी जब मिल जाएँगे वो, तो जो फाइनल सेपरेशन रहेगा दोनों के बीच में वो जीरो हो जाएगा, क्योंकि वो मीट करेंगे। अभी दोनों के बीच में सेपरेशन कितना है, 20, फेंका ऊपर जाके कहीं तो मीट किए, तो जब वो मीट कर जाएँगे तो दोनों के बीच में सेपरेशन कुछ भी नहीं है ना, तो वो जीरो आ गया। तो therefore S one two is equal to 20 metre हो गया, है ना। Now S one two is equal to U one two T plus half A one two T square. 20 is equal to V into two plus half zero into T square. तो 20 is equal to two V, क्योंकि ये तो जीरो है, टू वन जा टू टेन जा, तो v is equal to 10 metre पर सेकेंड। इतने वेलोसिटी से प्रोजेक्ट किया पहले वाले ऑब्जेक्ट को, तो दूसरे वाले ऑब्जेक्ट का velocity, velocity of second object that is two V, है ना, टू we इसका टू टाइम्स यानी 20 मीटर, यानी एक का 10 मीटर पर सेकेंड, दूसरे का 20 मीटर पर सेकेंड। समझ में, ठीक है। For the above problem the height at which they meet is, कहां पे मीट कर रहे हैं वो हाइट, वो निकालना है अपने को। तो let us से पहले ऑब्जेक्ट के लिए कंसीडर करते हैं, H one is equal to U one T minus half G T square, है कि नहीं? क्लियर? You one कितना है वो वहां पे, you one कितना निकाला था अपन ने, 10 into two minus half ten into four, है ना, सॉरी ये दूसरे ऑब्जेक्ट का लेना पड़ेगा, दूसरे ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी लेना पड़ेगा। तो it becomes 40 minus 20, so they meet at 20 metres, ये हाइट पे वो मीट करेंगे। ओके, क्लियर? <coughs> समझ में आया? पहली बार वो ये हाइट पे मीट करने वाले हैं। ओके, तो ये था हमारा उसी के ऊपर का प्रॉब्लम। अब अगले टॉपिक पर आप बात करते हैं, which is relative velocity in terms of position time graph, है ना। पोजीशन टाइम ग्राफ अपने को मालूम है, अपन ने पहले ही पढ़े पोजीशन टाइम ग्राफ यानी क्या होता है, टाइम के हिसाब से पोजीशन का चेंज होना, उसका ग्राफ, है ना। तो देखो सबसे पहला case, when v2 is equal to v1 और v2 minus v1 is equal to 0, यानी RELATIVE VELOCITY 0 है।
यानी दो ऑब्जेक्ट चल रहे हैं, कांस्टेंट स्पीड से चल रहे हैं, यानी सामने वाले की जो स्पीड है वही पीछे वाले की स्पीड है। ओके, सामने वाले की स्पीड इज इक्वल टू पीछे वाले की स्पीड, तो RELATIVE VELOCITY जीरो है, तो हमेशा डिस्टेंस कैसा रहेगा, कांस्टेंट। तो क्या बोलेंगे हम लोग यहाँ पे, the two objects always remain at constant distance. Okay, और उनके जो ग्राफ्स आएंगे पोजीशन टाइम ग्राफ, वो हमेशा पैरेलल आएंगे। कैसे आएंगे, पैरेलल। सपोज एक का ऐसा आया तो दूसरे का ऐसा आएगा। ओके, एक का ऐसा आया तो दूसरे का ऐसा आएगा, पैरेलल आएंगे हमेशा। ओके, एक का इस तरीके से आया तो दूसरे का कलर चेंज कर देते ना, एक का ये इस तरीके से आया तो दूसरे का भी इसी तरीके से आएगा, मतलब पैरेलल आएंगे ग्राफ्स। ग्राफ्स कैसे आएंगे, पैरेलल। तो ये पॉइंट लिख के रख लो, नोट डाउन कर ले, करके रख लो कि the position time graphs of the two objects will be parallel to each other, है ना। The position time graph of two objects will be parallel to each other, एक दूसरे को पैरेलल रहेंगे, ठीक है। Next case 2, when V2 is greater than V1 या फिर V2 minus V1 is positive, यानी सामने वाले ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी ज्यादा है, पीछे वाले ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी कम है। ओके, 2 यानी सामने वाला होता है हमेशा और 1 यानी पीछे वाला होता है। अपन कंसिडर कर रहे हैं ऐसा, सामने वाले की वेलोसिटी ज्यादा है, पीछे वाले की कम है, तो हमेशा सेपरेशन बढ़ता रहेगा। तो क्या लिखेंगे, the separation between the two objects increases by V2 minus V1, ये पहले बात तो इंक्रीजेस को अंडरलाइन कर लो, by V2 minus V1 per second। हाँ, एक सेकेंड में कितना बढ़ेगा, इतना बढ़ेगा, ठीक है। तो इनके जो ग्राफ रहेंगे पोजीशन टाइम ग्राफ, तो एक का सपोज ग्राफ ऐसा है तो दूसरे का ऐसा रहेगा, वो कभी मीट नहीं करेंगे, the graphs will never meet. Okay, the graphs will never meet each other, ये इसके लिए याद रखना है, क्योंकि सेपरेशन हमेशा बढ़ता ही जाएगा ना। सेपरेशन हमेशा, सो, सोचो ना, तुम खुद ही इमेजिन करो कि तुम्हारे सामने वाले गाड़ी की स्पीड ज्यादा ही ज्यादा है तो भग जाएगी वो, है ना। तुम्हारे गाड़ी की स्पीड कम है तो तुम पीछे रह जाओगे और वो हमेशा आगे बढ़ते जाएंगे, तो सेपरेशन बढ़ता ही चला जाएगा।
Next case 3, when v2 is less than v1 और v2 minus v1 is negative and object 2 is ahead of object 1, यानी जो सेकंड ऑब्जेक्ट है वो सामने है फर्स्ट ऑब्जेक्ट के। तो in this case the separation between the two objects first decreases till the two objects meet and then the separation between them increases as object 1 overtakes object 2। इसका मतलब क्या है, स्टार्टिंग में सेपरेशन कम होगा, है ना, स्टार्टिंग में सेपरेशन कम होगा और फिर ऑब्जेक्ट 1 क्या करेगा, ओवरटेक करेगा और फिर सेपरेशन बढ़ता चला जाएगा। ओके, तो इसका अगर ग्राफ देखें अपन सपोज, तो तुम ऐसे एग्जाम्पल वाले ग्राफ बना सकते हो, तो ये इस तरीके से होगा, ऐसा, है ना, ये टू ऑब्जेक्ट का, ये वन ऑब्जेक्ट का, तो स्टार्टिंग में दोनों बढ़ रहे हैं, यहां पे मीट कर रहे हैं, तो जहां पे ऑब्जेक्ट्स इंटर, सॉरी, जहां पे ग्राफ इंटरसेक्ट करेगा उस टाइम पे वो मिलेंगे। ओके, उस टाइम पे वो मिलेंगे। सपोज ये टू सेकेंड का, टू सेकेंड का वैल्यू है, यानी दो सेकेंड पे वो ऑब्जेक्ट्स मिलेंगे और फिर इनके बीच का सेपरेशन देखो इंक्रीज होता चला जाएगा, ऐसा इंक्रीज होता चला जाएगा। ठीक है, so this is the concept of relative velocity in terms of position time graph. Okay, तो ये सारी बातें ध्यान में रखना है आज के लेक्चर में। हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, लास्ट लेक्चर है हमारा relative velocity का नेक्स्ट लेक्चर, उसमें कुछ न्यूमेरिकल्स डिस्कस करेंगे और ये टॉपिक एंड करेंगे यहाँ पे। Okay, that's it.